नमस्कार मैं हूँ राकेश उपाद ध्याय और लाइव इंडिया में आपका स्वागत है पार्लामेंट में बीजेपी ने कोईले के सवाल परमन मोहन सिंग को घेर लिया है मोदी की स्टीफे की मांग उठी है तो राज्य सभा में गुजरास सरकार को बरखास्त करने पर भी शोरगूल और हंगामा हुआ है यानि सियासत में मनमोहन और मोदी पर महाभारत तेज है देखिए हमारी ये खास पेशकत राज्य सभा की कारवाई शुरू हुई तो वंजारा की चिठी के सवाल पर मोदी के खिलाफ संसदों ने कोहराम उठा दिया संसद में मोदी को बरखास्त करो और गिरफतार करो के नारे गूजने लगे तो सभापती का सिंहासन भी डोल उठा राज्य सभा में मोदी के खिलाफ उठा शौर परखास्त करो मोदी को गिरफतार करो जाहिर तोर पर अपने नेता के खिलाफ उठ रही आवाज को बीजेपी संसद कैसे सुन पाते पलटवार भी शुरू हुआ उसी अंदाज में लेकिन कौन क्या बोल रहा है सुनना मुश्किल था बीजेपी संसदों की जवाबी नारे बाजी आएगा भी आएगा नरेंडर मोदी आएगा राजे सभा में मोदी के सवाल पर हंगामा देर तक बरपा तो लोक सभा में बीजेपी ने कोईले के सवाल पर प्रधान मंत्री की जम कर क्लास लगाए बायान की सारी हदें पार करते हुए नेता विपक्ष सुष्मा स्वराज ने मांग उठा दी कि प्रधान मंत्री सीबी आई के सामने पेश हूँ आरोब ही लगाया कि कोईला घोटाले की फाइलें घुम नहीं हुई हैं उन्हें साज़िश के तहट चुराया गया है भारती जन्ता पार्टी लगातार प्रधान मंत्री की इजज़त के साथ खिलवाल करती है अगर मैं कहुँन कि देश की इज़त के साथ खिलवाल करती है तो गलत नहीं होगा इस तरीखी के बयानात कि मैं निंदा करता हूँ हालां कि प्रधानमंत्री ने मंगलवार को ही अपने जवाब में साफ कहा था कि उनके पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है सीबी आई को तेड़ लाख पन्ने सौपे जा चुके हैं और जिन फाइलों की दरकार है उन्हें भी तलाश कर सीबी आई के सुपूर्द कर दिया जाएगा कॉंग्रेस ने बीजेपी की बांग को प्रधानमंत्री की छवी खराफ करने की कोशिश करार दिया अब ये मामला मिसिंग का नहीं स्टोलन केटिगरी का बन गया इसलिए इसमें तुरंत अफाइयार दर्ज होनी चाहिए लेकिन आज तक सरकार ने इसमें अफाइयार दर्ज नहीं कराई सरकार हमें ये बताए कि आप अफाइयार कब तक दर्ज कराएंगे अगर आप F.I.R. दर्ज नहीं कराते तो आपकी नियत पर शक होता है कि आप इन Missing Files को खोजना नहीं चाहते, इन चुराईवी फाईलों को खोजना नहीं चाहते इस बीच लोगसभा में बीजेपी के समर्थन से सरकार ने बेहद एहम पेंशन बिल को पारित करा लिया लोगसभा से जमीन अधी ग्रहन बिल भी पारित हो चुका है जिसे राज्य सभा में सरकार बेश कर चुकी है बॉन सुन सत्र में विबख्ष के घमासान के बीच फूट बिल पर सरकार संसद की मनजूरी ले चुकी है लेकिन कोईले के सवाल पर सरकार और विबख्ष के बीच घमासान चारी है जाहर तोर पर बीजेपी मनमोहन को घेर रही है तो कॉंग्रेस और बाकी विबख्ष भी मोदी के सवाल पर बीजेपी की तगड़ी घेराबंदी में जुट गया है राके शुपाधियाई के साथ खुमार कौरव लाइव इडिया तो एक तरफ कॉंग्रेस के हाथ में राइट टू फूड बिला चुका है जमीन अधिकर्ण काभील आ गया है और पेंशन बिल भी कॉंग्रेस के हाथ में आ गया है इंजन तेज बढ़ता किसका इंजन आगे बढ़ेगा इस बीच प्रधान मंत्री आज संसद में नहीं थे क्योंकि वो मौस्को रवाना हो गए जी टॉंटी देशों की बैठक में हिस्सा लेने इंदर संसद में विपक्ष ने कोईला घोटाले में प्रधान मंत्री की भूमिका पर सवाल दर सवाल उठाए एह मुद्दा है कि चुनाव नजदीक है और आर्थिक से हद देश की बिगडी हुई है कहीं भरष्टाचार की कालिख कॉंग्रेस यानी मनमोहन सिंग पर भारी से बड़ा सवाल यही है कि क्या ये सम्मेलन भारत की खस्ताहाल अर्थव्यवस्था के लिए राहत की कोई सवगात लेकर आएगा अमेरिकी फेडरल रिजर्व की डॉलर घीचने की कोशिसों से परिशानी सिर्फ भारती अर्थव्यवस्था को नहीं है बलकि असल चुनोती ब्रिक्स देशों के सामने भी है जिसमें ब्राजील, रूस, चीन और साउथ अफ्रीका के साथ भारत की भी एहम हिस्सेदारी है अर्धान मंत्री मनमुहन सिंग ब्रिक्स देशों के साथ बैठा करार्थिक सुनामी में देश का रूपया सभालने और भविश्य सुरक्षित करने की उपायों पर भी चर्चा करेंगे लेकिन मौस को रवाना होने से पहले मंगलवार रात अपने घर पर विपक्ष के नेतारुन जेटली, शुश्मा सुराज और लाल कृष्णा डवानी से मुलाकात कर मनमुहन ने साफ संकेत ये भी दिये, तमाम मत भेदों के बावजूद, देश के लिए एहम नीतिकत मसलों में उन्हें विपक्ष के सहयोग की दरकार है वो भी पक्ष जो कोईले के सवाल पर मनमुहन सिंग के खिलाफ लगातार हमलावर है सदन चलने के लिए सब के साथ की जरूत होती है और ये आज खुशी की बात है कि सदन चल रहा है सदन चलना चाहिए, सदन में क्या चाय होती है, बहस होती है और यही संसिदिये, राजनीती की बुनियाद है मुंबई में पहली प्रेस कॉनफरेंस में ही सवगातों की बहुचार देने के संकेत दिये ये भी कहा कि जल्द ही वो पॉलिसी ड्राफ्ट लेकर देश के बिगडते आर्थिक हालात पर सुधार के नए पंख लगा देंगे जाहिर तोर पर जुनाव की आहट नजदीक देख पूरी सरकार, महंगाई, रुपए की पस्तहालत, बिगड़ते निवेश के माहौल और गिर्ती जीडीपी यानि विकास दर को सुधारने में जुट गई है चुनावी लिहास से फूड बिल को भी यूपी ने संसत से मंजूर करा लिया है और पेंशन बिल, जमीन अधिगरण को मंजूरी के लिए संसत का मौनसून सत्र फिर से बढ़ाने की भी तयारी है लेकिन असल मुद्दा उस भ्रष्टाचार का है जो अब कोईले के जरीए केंद्र और खास तोर पर मनमोहन सिंग पर कालिक छोड़ने को बेकरार है बताया जा रहा है कि ज़्यादा तर गुमफाईले उस वक्त की हैं जब कोईला मंत्राले प्रधान मंत्री के मातहत हुआ करता था यही वज़े है कि विपक्ष अब मनमोहन सिंग को बख्षने को तयार नहीं है राकेश उपाद्ध्याय, लाइव इंडिया, दिल्ली बात नरेंद्र मोदी की प्यादे, प्यादे जो है शतरंज की विसात पर कैसे खेले जाते हैं, कैसे आगे बढ़ते हैं, कैसे पीछे हटते हैं और कैसे उनको महामंत्री बचाता है और जब खत्रा राजा पर मढ़ राता है तो प्यादे बली चड़ जाते है क्या हुआ गुजरात में ये तो भविश बताएगा लेकिन सवाल खड़ा हो गया कि आखिर वंजारा ने चिठी लिखी क्यों नरेंद्र मोदी को तमाम किंट पर उन सवाल हैं लेकिन एक खबर छनकर आ रही है गुजरात से और खास तर पर उस जेल से जहां वंजारा थे कि वो आसाराम बापू की गिरिफतारी से टूट गए थे आसाराम बापू की बेहत नजदीकी भक्तों में शुमार किये जाते थे वंजारा और वंजारा ने नजदीकी लोगों से कहा कि जो भगवान मेरे गुरू को नहीं बचा सका जो मुझे नहीं बचा सका जो 32 पुलिस अधिकारियों को नहीं बचा सका और जिनकी दम पर नरेंद्र मोदी ने पूरी दुनिया में देश में बहादुरी का तमगा उड़ा आखिर उस नरेंद्र मोदी को लेकर हम क्या करें इस अवाल वंजारा ने खड़ा किया है, देखते हैं रिपोर्ट बात बात पर सोशल मीडिया के जरीए ग्यान बांटनी और बहस पैदा करने के हिमायती मुख्यमंत्री नरेंद्र मुदी के लिए वंजारा के स्तीफे और आरोपो ने बड़े मुश्किल हालात पैदा कर दिये हैं वंजारा की चिठी न उगलते बन रही है और नहीं निगलते अभी तक नरेंद्र मुदी के रड़नी इतकार यही तै करने में जुटे है आखिर इस चिठी के हथियार की मार कहां तक जाएगी और कानून की अदालत में क्या ए चिठी मुदी के खिलाफ वंजारा का कनफेशनल स्टेटमेंट यानि गुनाहों की गवाही तो नहीं बनेगी अभी तक क्या करते रहे इतने दिनों था अगर कोई प्रसानी थी तो पहले लिखना चाहिए था आप कौन सा संकट आ गया उनको तो जेल में है अधालत जो निरने करेगा उसी का पालन होगा संसद में इसी सवाल पर विपक्षी पार्टियां और बीजेपी गुथम गुथा हुए तो गुजरात से संकेत आया कि वनजारा का इस्तीफा सरकार मंजूर नहीं करेगी क्योंकि वनजारा के उपर अभी केस बाकी है लेकिन विपक्ष ने फोरण ही मोदी पर इस्तीफे की तलवार लटका दी राज्य सभा में जम कर हंगामा हुआ तो लेफ्ट पार्टी की नेताओं की और से मांग उठी कि मोदी फोरण मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा दें और गुजरात सरकार फोरण बरखास्त की जाए अगर जराबी नेतिकता है तो पहले उनको अपने पद से इस्तीफा देना चाहिए नरेंद मोदी को और फिर उन पर लगाए हुए सारे आरोपों की विधिवत जहां चोनी चाहिए दूसरी और मोदी की रणनीतकार वंजारा के खत की कार्ट में चुट गए है मोदी की चुनावी कैमपेण की तारीखें तैहोने लगी है और यूपी से चुनाव परचार सभाओं का सिलसिला शुरू हो सकता है जहां में शाह प्रभारी महासचीव के तौर पर चुनावी मोर्चा सभाल रहे है इस पीच सवाल यह है कि क्या बीजेपी वंजारा के ताजा हमले के बाद नरेंद्र मुदी को पियम उम्मीद्वार गोशित करेगी बाहर दिखाने के बयान कुछ भी हो बीजेपी के अंदर खाने बड़े निताओं ने वंजारा के हतियार को हतिया लिया है जिसमें सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या नरेंद्र मुदी भरोसे के काबिल निता है राकेश उपाध्याय के साथ मेहुल जाला लाइव इंडिया एहम दाबाद दुश्मन चुनवती देते हैं तो सामना करना लाजमी हो जाता है लेकिन जब अपने चुनवती देते हैं अपनों की बगावत होती है तो सामना करना मुश्किल हो जाता है वक्त एक बुरे कजल लड़ते हैं